मित्रों जय माता दी, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2026 में rang panchami kab hai, जानिए सही दिन व तारीख क्या है, पूजा करने का शुभ मुहूर्त कब है, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, रंग पंचमी का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। यह पर्व हिंदू देवी देवताओं को समर्पित होता है। रंग पंचमी चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि को मनाई जाती है। रंग पंचमी होली के 5 दिन बाद पड़ती है। पंचमी तिथि होने के कारण इसे रंग पंचमी के नाम से जाना जाता है। इस दिन लोग राधा कृष्ण को अबीर गुलाल चढ़ाते हैं, तो वहीं भारत के कुछ हिस्सों में रंग पंचमी के दिन रंगों का जुलूस भी निकाला जाता है और एक दूसरे पर अबीर गुलाल उड़ाया जाता है। पौराणिक मान्यता के अनुसार पंचमी तिथि को लोग गुलाल को हवा में उड़ाकर भगवान को रंग अर्पित करते हैं। माना जाता है कि उड़ते गुलाल से देवता प्रसन्न होते हैं और भक्तों को आशीर्वाद देते हैं। साथ ही हवा में गुलाल और रंग फेंकने से वातावरण में सकारात्मक ऊर्जा प्रवाहित होती है। रंग पंचमी के दिन माता लक्ष्मी की पूजा करने का विशेष महत्व है, इसलिए इस दिन को श्री पंचमी भी कहा जाता है। मित्रों, अब रंग पंचमी पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। रंग पंचमी के दिन माता लक्ष्मी और भगवान श्री हरि की कमल पर बैठे हुए एक तस्वीर को उत्तर दिशा में एक चौकी पर रख दें। तस्वीर के साथ ही तांबे के कलश में पानी भरकर रख दें। इसके बाद घी का दीपक जलाकर भगवान को गुलाल के फूलों की माला अर्पित करें। खीर, मिश्री और गुड़ चने का भोग लगाएं। इसके बाद विधिवत पूजा करने के बाद आरती करें और कलश रखें।
जल को घर के हर कोने में छिड़क दें। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2026 में रंग पंचमी 8 मार्च दिन रविवार को मनाई जाएगी। पंचमी तिथि प्रारंभ होगी 7 मार्च 2026 को शाम 7:17 पर। पंचमी तिथि समाप्त होगी 8 मार्च 2026 को शाम 9:10 पर।